Hello students, welcome to my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं uprtou के उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनका भी प्रैक्टिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट है uprtou के। तो गाइस, अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो आपके मन में आपके प्रैक्टिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहने वाला है। यहाँ मैं सारी बेसिक चीज़ें शेयर करूँगी, चाहे आप किसी भी कोर्स को बिलोंग करते हो और आप कंफ्यूज्ड हैं कि आपका प्रैक्टिकल होगा या नहीं होगा या किस सब्जेक्ट का होगा या आपको कैसे उस चीज़ के लिए प्रिपेयर करना है, तो सारी डिटेल्स मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि uprtou की सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मेरे चैनल पर टाइम टू टाइम मिल जाती है और कोई भी एक्स्ट्रा कंटेंट यहाँ पर आपको नहीं मिलता। अगर आप यूज़फुल लग रही है आपको वीडियो तो शेयर के साथ साथ आप वीडियो को लाइक भी करिएगा, इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस लेकर के आने का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ without the delay. So guys, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स में से प्रैक्टिकल से रिलेटेड डाउट पूछ रहे हैं, जैसे कि आप सभी के एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं जनवरी सेशन की, तो बहुत ही जल्द जिन कोर्सेज में प्रैक्टिकल होने हैं वो भी uprtou आपके कराने वाली है। बट स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारे डाउट थे कि फाइल्स बनानी है, नहीं बनानी है, या कैसे प्रिपेयर करना है, वो सब भी मैं आपके इस वीडियो में आंसर करूंगी। तो इससे पहले प्रैक्टिकल से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड करी हुई है चैनल पर, बट क्योंकि वो वीडियो काफ़ी ओल्ड है और मैं आपको रिपीटेड टॉपिक्स के ऊपर कभी वीडियो नहीं देती हूँ। जो चीज़ मैंने एक बार वीडियो में बता दी उसके लिए मैं फिर बार बार आपके लिए वीडियो नहीं लेकर आती हूँ जब तक उसमें कोई अपडेट या कोई चेंज ना हो जाए। तो क्योंकि आपके प्रैक्टिकल के प्रोसेस में इस बार चेंज हो चुका है, इसलिए ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इससे पहले जो मैंने प्रैक्टिकल की वीडियो आपके साथ शेयर करी हुई है उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया था कि किस तरीके से आपको एक फाइल प्रिपेयर करनी होती है अपने प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट की, जिसको लेकर के आप अपने एग्जाम सेंटर पर जाते हैं जहाँ भी आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम सेंटर रहता है। उसके बाद एग्जामिनर उसमें से आपसे कुछ क्वेश्चंस पुट अप करता है या फिर आपका जिस सब्जेक्ट का भी प्रैक्टिकल रहता है उस सब्जेक्ट में से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बट क्योंकि गाइस आप सभी को पता है NEP 2020 के थ्रू अब एडमिशन्स uprtou में हो रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी चेंजेस आपके प्रोग्राम्स में करे गए हैं और उन्हीं में से एक चेंज आपके प्रैक्टिकल में प्रोसेस में भी रहा है। तो चलिए मैं सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन जो है आप सभी का कि कोई किस स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल के लिए प्रिपेयर करना है और किस स्टूडेंट को प्रैक्टिकल के लिए प्रिपेयर नहीं करना है। सीधी सी भाषा में कहूँ तो किस सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल स्टूडेंट्स को होंगे और किस सब्जेक्ट्स के प्रैक्टिकल नहीं होते हैं। तो गाइस ये जो आपका डाउट है इसको आपको क्लियर करने के लिए सबसे पहले मैं आपको प्रॉस्पेक्टस में से कुछ चीज़ें शो करना चाहूँगी। चलिए गाइस देखिए, इसको जानने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपना प्रोस्पेक्टस ओपन करना है और उसमें अपने कोर्स को सर्च कर लेना है। आप किसी भी कोर्स के को बिलोंग करते हो आपको प्रोस्पेक्टस में अपना कोर्स की डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएंगी। जब आप अपने कोर्स की डिटेल्स ओपन करते हैं तो आपको कुछ इस तरीके से इसमें सारे सब्जेक्ट सेमेस्टर वाइज होगा तो सेमेस्टर वाइज, वैसे अब सारे ही कोर्सेज सेमेस्टर वाइज ही है मोस्टली, लेकिन जो ईयर वाइज होगा तो ईयर वाइज आपको इस तरह से आपके कोड्स, मार्क्स और क्रेडिट्स अरेंज करे हुए मिल जाएंगे। तो आप जब इस प्रॉस्पेक्टस में देखेंगे तो आपको कैसे चेक करना है कि आपका कौन से सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल है या है भी नहीं, उसके लिए आपको इस तरीके से देखना है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं आपका लिखा हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर। फर्स्ट सेमेस्टर के यहाँ पर आपको कोर्स दिए गए हैं एंड then उनके सब्जेक्ट नेम और क्रेडिट और मार्क्स दिए गए हैं। तो गाइज इसमें आपको कैसे पता करना है कि आपका प्रैक्टिकल है या नहीं, तो सबसे बेसिक चीज़ ये रहती है कि जिस भी सब्जेक्ट का आपका प्रैक्टिकल होता है उसके कोड के आगे पी बना हुआ होता है। पी मीन्स प्रैक्टिकल को ये बिलोंग करता है। अगर आप कोड से नहीं फाइंड कर पा रहे हैं तो आपको सब्जेक्ट जो टाइटल ऑफ पेपर है उसमें क्लियरली मेंशन होता है कि आपका प्रैक्टिकल बेस्ड है कि एस, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये P G B, B C H का प्रैक्टिकल पीजी कोर्स जो है आपका बायोकेमिस्ट्री का, ये रेफरेंस लिया है मैंने यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं इसमें क्लियरली मेंशन करा गया है इस सब्जेक्ट के आगे कि practical based on P G B C H one zero one N, one zero two N and one zero three N. अब ये क्या है, आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं ये तीन सब्जेक्ट्स थे, तो इन्हीं तीनों सब्जेक्ट्स पर बेस्ड आपका इन स्टूडेंट्स का प्रैक्टिकल होगा फर्स्ट सेमेस्टर में। सेम अगर आप सेकंड सेमेस्टर में हैं तो भी आपको इसी तरह से चेक करना है कि आपके सेकंड सेमेस्टर के कोड्स ये हैं, लेकिन प्रैक्टिकल आपका इन सब्जेक्ट्स का होगा और इसका नाम ये है या कोड ये रहा। नेक्स्ट इसी तरह से आप सेमेस्टर वाइज चेक कर सकते हैं और किसी भी कोर्स का चेक कर सकते हैं यहाँ पर आप इसके अंदर देख के। अब कुछ स्टूडेंट्स का यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाएगा कि अगर फोर्थ सेमेस्टर में है तो इनमें से कौन सा आपका प्रैक्टिकल रहेगा, क्योंकि यहाँ पर दोनों शो करे गए हैं। तो गाइज जब आप एडमिशन लेते हैं या अपना एग्जाम फॉर्म फिल करते हैं तो आपके पास जब आपका कंप्लीट एग्जाम फॉर्म हो जाता है तो उसमें एंड में सारी डिटेल्स लिखी हुई आती हैं, ऑलरेडी फिल हो जाती हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपके रहने वाले हैं। चलिए रेफरेंस के लिए मैं आपको ये भी शो कर देती हूँ। सो गाइस जब आप अपना एडमिशन कंप्लीट करा लेते हैं या फिर आपने अपना एग्जाम फॉर्म फिल करा है तो इस तरह से आपके सब्जेक्ट के सारे कोड्स आपके सामने शो हो जाते हैं, जिसमें आप क्लियरली चेक कर सकते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट आपके प्रैक्टिकल का है या नहीं है। तो देखिए ये तो एग्जाम फॉर्म है, पर जब आप अपना एग्जामिनेशन की जगह आप अपना एडमिशन फॉर्म चेक करेंगे तो इस तरह से सारे कोड्स आपके लिए सामने लिखे हुए आएंगे और जो भी कोड का आपका प्रैक्टिकल होगा उसके सामने इसी तरह से मेंशन होगा प्रायोगिक, यानी कि प्रैक्टिकल इस सब्जेक्ट का होने वाला है। वन ज़ीरो फोर एन का आपका प्रैक्टिकल है। तो जो आपका एग्जाम फॉर्म है या एडमिशन फॉर्म है उसमें अगर किसी भी कोड या किसी भी सब्जेक्ट के आपके आगे आपको पी बना हुआ दिखे या प्रायोगिक लिखा हुआ दिखे, इसका मतलब आपको उस सब्जेक्ट के लिए प्रैक्टिकल प्रिपेयर करना होगा और आपका प्रैक्टिकल होगा। अब ये आपको क्लियर हो गया होगा कि आपका प्रैक्टिकल कैसे होगा। ये नहीं पता, ये मैं अभी क्लियर करूंगी। अब आपको ये पता चल गया है लेकिन कि आपके कौन से सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा और किस कोर्स में होगा या नहीं होगा। फर्स्ट डाउट क्लियर हुआ। अब सेकंड डाउट आप में से है सब बहुत सारे स्टूडेंट्स का कि हमें कैसे पता चलेगा हमारा प्रैक्टिकल कब है या फिर कहाँ पर है। या और नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का कि हमें अपने प्रैक्टिकल के लिए कैसे प्रिपेयर करना है या क्या फाइल बनानी होगी, क्या चीज़ें करनी होंगी, वो भी चलिए वन बाय वन करके आंसर करती हूँ। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि आपको कैसे पता लगेगा कि आपका प्रैक्टिकल कब है और कहाँ पर है।
सो गाइस ये चेक करने के लिए आपको आना ही पड़ेगा uprtou की मेन वेबसाइट पर और जैसे ही आप वेबसाइट पर ओपन कर लेते हैं तो आपको सबसे नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको दो तरह के कॉलम दिखेंगे, एक एग्जामिनेशन का और एक नोटिस का। वैसे मोस्टली चीज़ें दोनों में ही अपडेट हो जाती हैं, बट क्योंकि ये चीज़ प्रैक्टिकल आपके एग्जाम से रिलेटेड है तो आपको जाना होगा एग्जामिनेशन वाले कॉर्नर पर और इसमें आपको रीड मोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप देखेंगे गाइस, कुछ स्टूडेंट्स ने अगर ये चीज़ चेक नहीं करी है, फर्स्ट नोटिस जो आपका है रिलीज़ करा गया है, ये पहला ही आप चलिए बता देती हूँ, मैंने ओपन करा हुआ है तो कि आपका जो 22 तारीख को पेपर है गाइज वो अब 10 को शिफ्ट कर दिया गया है। जिस स्टूडेंट ने ये चेक नहीं करे था वो चेक ज़रूर कर लें, ठीक है। अब चलिए अपनी मेन बात पर आती हूँ। तो यहाँ पर आप जैसे ही नोट इस वाले सेक्शन में आएंगे एग्जामिनेशन वाले में, तो सारी अपडेट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। प्रैक्टिकल से रिलेटेड क्या क्या अपडेट्स हैं देखिए आपको कैसे पता चलेगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा है PG stat M A stat का संशोधित प्रयोगात्मक परीक्षा कार्यक्रम उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस का, ये लास्ट ईयर का है। बट इसी तरह से आपको 2024 वाले जो कोर्सेज हैं उनके प्रैक्टिकल के लिए डेट्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे कि आपके प्रैक्टिकल्स को स्टार्ट कर भी दिया है uprtou ने, कुछ कोर्सेज के जिनके एग्जाम चल रहे हैं उनके प्रैक्टिकल की डेट आनी शुरू हो गई है। यहाँ पर सबसे पहले बी लिस्ट और एम लिस्ट के एग्जाम सेंटर लिस्ट आई है और ये एग्जाम सेंटर लिस्ट किसकी है, ये प्रैक्टिकल की एग्जाम सेंटर लिस्ट है। हाँ गाइस, अगर आपको यहाँ पर इस तरह से अपने अलग से कोर्स लिखा दिखते हैं तो उनको उनका जो है आपका प्रैक्टिकल का डेट्स उसके अंदर मेंशन होती है और सारी डिटेल्स मेंशन होती है। किस तरह से मेंशन होती है चलिए ये भी मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। सो गाइस, यहाँ मैंने आपकी डेट शीट को इसको डाउनलोड कर लिया है। अब इसमें सारी चीज़ें क्या, ये बिलिस एमलिस का है, बट आपका कोई भी कोर्स हो उसकी डेट शीट सेम ऐसे ही आने वाली है। तो मैं आपको सारी चीज़ें इसमें क्लियर करूँगी कि आप किसी भी कोर्स को बिलोंग करते हैं आपको अपनी डेट शीट में इसी तरह से सब चीज़ें चेक करनी है। उसके अलावा अगर आपको ये भी अभी तक डाउट है कि आपका प्रैक्टिकल होगा या नहीं होगा, या फिर किन कोर्स का जो प्रैक्टिकल है उनकी डेट्स वेबसाइट पर रिलीज़ करी जाएंगी टाइम टू टाइम, उसके लिए जब आपकी डेट शीट आई थी ना ये 2024 के एग्जामिनेशन के लिए, उसके सबसे एंड में जब जब आप जाएंगे, सबसे एंड पेज जब होगा आप ओपन करेंगे तो उसमें नीचे क्लियरली मेंशन होता है कि किन किन कोर्स की जो प्रैक्टिकल की डेट्स हैं उनको टाइम के अकॉर्डिंग रिलीज़ करेगी uprtou। तो उसके अकॉर्डिंग भी आप वहाँ पर देख सकते हैं अपने कोर्स को कि हाँ आपकी कोर्स की डेट शीट आएगी या कब आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल बेलिस एमलिस की रिलीज़ करी गई है, बट आपका कोर्स कोई भी कोई सा भी हो, आपका बायोकेमिस्ट्री हो या फिर फूड न्यूट्रिशन हो, आपकी डेट शीट इसी तरह से मेंशन करी हुई आएगी प्रैक्टिकल के लिए। तो आपको देखिए यहाँ पर सूचित किया गया है कि इनकी प्रश्नों की पत्र, पत्र जो है दिसंबर 2023 के लिए लिखित प्रायोगिक परीक्षा यानी कि रिटर्न प्रैक्टिकल होगा इसका, वो इस तरीका इस चीज़ के अकॉर्डिंग होगा। कैसे होगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ लिखा गया है प्रयागराज के जो स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पर परीक्षा का केंद्र एग्जाम सेंटर पड़ा है ये प्रयागराज में, यानी कि मेन यूनिवर्सिटी में। और कौन से कॉलेजेस का यहाँ पर सेंटर पड़ा है, तो यहाँ पर जिस भी कॉलेज का नेम लिखा गया है उन सभी का सेंटर यहाँ पर पड़ा है। इसके अलावा नेम देखिए, कई बार ऐसा हो जाता है एक ही कॉलेज के सेम सेम नेम आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, तो उसमें भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। आपको अपने सबसे पहले कॉलेज का नेम चेक करना है, देन उसका कोड भी आप चेक करिएगा कि हाँ आपके कॉलेज का ही नेम है और आपके कॉलेज का ही ये कोड है। उसके बाद यहाँ आप छात्र संख्या देख सकते हैं, आपको छात्र संख्या से कोई लेना देना नहीं है। वैसे उसके बाद आपको चेक करना है अपना कोड। मान लीजिए आपका जीरो फोर कोड का बिले जीरो फोर का एग्जाम है तो आपको बिले जीरो फोर में देखना है। स्टूडेंट्स आपकी मतलब आपका मान लीजिए कॉलेज है तो आपको बिले जीरो फोर का आपका एग्जाम है तो आपको देखना है कि हाँ यहाँ पर टू स्टूडेंट्स का बिले जीरो फोर का एग्जाम है और कहाँ पर है, प्रयागराज यूनिवर्सिटी में है। अब टाइमिंग की बात करें तो जस्ट इसके ऊपर आपके कोड के ऊपर यहाँ पर लिखा होगा कि आपका फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है दस से एक बजे, या फिर आपका वन जीरो फोर का एग्जाम है तो वो दस एक से दस एक, दस से लेकर एक बजे तक है, सॉरी। और डेट क्या है आपकी, दो तारीख को ये आपका एग्जाम होगा। इसके अलावा अगर आपका बी लिस्ट जीरो फाइव या एम लिस्ट जीरो सेवन का एग्जाम है तो ये आपका सेकंड शिफ्ट में होने वाला है दो से पाँच बजे तक, और ये डेट क्या रहेगी, तीन तारीख आपकी रहेगी। इस तरह से आपकी डेट शीट जो होगी प्रैक्टिकल की वो आएगी। आई होप अब ये भी डाउट आपको क्लियर होगा कि आपको कैसे चेक करना है अपनी डेट शीट को। तो इतने सारे कॉलेजेस हैं जिनके जो सेंटर पड़े हैं वो यूनिवर्सिटी में पड़े हैं। इसके अलावा आप किसी और मतलब स्टेट को बिलोंग करते हैं, सॉरी स्टेट नहीं है, किसी सिटी को बिलोंग करते हैं, जैसे कि कानपुर हो गया यहाँ पर, तो कानपुर में जितने भी कॉलेजेस हैं उन सब का सेंटर यहाँ इस वाले सेंटर पर पड़ा है, उन सब कॉलेज का सेंटर इस वाले सेंटर पर पड़ा है। और स्टूडेंट्स फिर आप से अपना देख सकते हैं कि किस स्टूडेंट्स का कौन सा प्रैक्टिकल है। अब मेन चीज़ मैं आपको यहाँ से ये क्लियर कर देती हूँ कि आपको कैसे पता लगेगा कि आपको फाइल प्रिपेयर करनी है या फिर किस तरीके से आपका प्रैक्टिकल होने वाला है। तो UPRTOU ने इस बार बिल्कुल इसमें अपडेट करी है, तो आप देख सकते हैं जैसे कि ये बीलिस और एमलिस का है तो उनके कोर्स में जो चीज़ें होती होंगी उसके अकॉर्डिंग उनका प्रैक्टिकल होने वाला है। जैसे कि जब आप बिल्कुल लास्ट में आएंगे तो आपको यहाँ दिशा निर्देश भी पढ़ने के लिए मिल जाएगा, या फिर आप ये बीलिस एमलिस के लिए है, लेकिन जो भी आपका कोर्स होगा उसके लिए आपको सबसे एंड में आना होगा। दिशा निर्देश में आपका बी एस सी का है, एम एस सी का है, किसी भी कोर्स का है, तो एंड में ये सारे पॉइंट्स में आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका प्रैक्टिकल किस सब्जेक्ट का या फिर इस सब्जेक्ट तो आपको क्लियर हो गया किस तरीके से होने वाला है या क्या-क्या चीज़ें आपसे प्रैक्टिकल में पूछी जाएंगी, सब चीज़ें यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे कि बात करी जाए बीलिस एमलिस की, तो यहाँ पर लिखा गया है, देखिए फिर से यहाँ पर क्लियरली डेट्स मेंशन होंगी कि 104 की जो परीक्षा है वो दो तारीख को होने वाली है और इस टाइमिंग के अंदर होने वाली है।
अब देखिए आपको कैसे फाइल बनानी है या नहीं बनानी है। अगर जिन स्टूडेंट्स को फाइल बनानी होगी वहाँ ये क्लियरली मेंशन होगा कि इन इस परीक्षार्थियों को इस सब्जेक्ट की फाइल बना करके लिए जानी है, जिसमें एग्जामिनर द्वारा उसको चेक करा जाएगा, वह प्रश्न दिए जाएंगे या फिर रिटन एग्जाम कराया जाएगा। वैसे बताऊँ ये फाइल वाला सिस्टम अब बहुत कम हो गया है, मुझे नहीं लगता इस बार किसी भी सब्जेक्ट के लिए फाइल प्रिपेयर आपको करनी पड़ेगी। अब आपका जो ये प्रैक्टिकल होगा, जिस भी कोर्स का प्रैक्टिकल है आपको उसको पढ़ के जाना होगा। वहाँ आप जाएंगे तो आपको कुछ क्वेश्चंस देंगे, आपको एक शीट देंगे आंसर करने के लिए उन क्वेश्चंस का। आपको जैसे आपका एग्जाम होता है नॉर्मली, ऐसे ही उन क्वेश्चंस में से आपको आंसर लिखना होगा उन शीट्स में और वो आपकी इवेलुएट करी जाएंगी। तो जैसे आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि बिलिस 104 के लिए लिखा गया है कि इन परीक्षार्थियों, बिल्कुल क्लियरली देखिए एक पॉइंट में बताया गया है कि आपको प्रिपेयर क्या करके जाना है। इन परीक्षार्थियों की आधी संख्या को डीडीसी, ये डेविड डेसिमल सिस्टम करके कुछ चीज़ है, हाँ यही है, और इसका नाइनटीन्थ संस्करण और बाकी बचे हुए स्टूडेंट्स को सीसी का छठा संस्करण दिया जाए तथा आधा समय डेढ़ घंटा जैसे कंप्लीट हुआ इसे बदल दिया जाएगा। मतलब जिनको सीसी दिया गया था उनको डीडीसी और जिनको डीडीसी दिया गया था उनको सीसी दे दिया जाएगा। यहाँ पर यह लिखा गया है। और जब ये परीक्षा समाप्त हो जाएगी तो इनकी प्रतियां जो कॉपीज होंगी वो जमा करा ली जाएंगी। इसी तरह से फिर बीले जीरो फोर के परीक्षार्थियों के लिए भी सेम इसी तरह का प्रोसेस लिखा गया है और फिर एमलिस के स्टूडेंट्स के लिए भी ऐसा ही प्रोसेस लिखा गया है कि इन लोगों को एक प्रति, प्रति आठ परीक्षार्थियों के समूह को seers list of subject headings की एक प्रति दी जाएगी और डेढ़ घंटे के लिए उसको उपलब्ध कराया जाएगा। तो क्योंकि ये बीलिस एमलिस का है तो इनके कोर्स के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग यहाँ पर इनके प्रैक्टिकल को शेड्यूल करा गया है। पूरा प्रोसेस जो भी आपका कोर्स होगा उसमें आपके लिए इसी तरह से पॉइंट्स लिखे होंगे जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या करना है उस चीज़ के अंदर। तो यहाँ से बिलिस एमलिस वाले स्टूडेंट्स को क्लियर हो गया कि उन्हें कोई भी फाइल बनानी नहीं है, उनको डीडीसी और सीसी के लिए प्रिपेयर करके जाना है, उनके कोर्स में ये है तो इसके लिए प्रिपेयर करके जाना है और इनका भी नाइनटीन और सिक्स्थ एडिशन। ऐसे ही आपको भी आपकी डेट शीट में क्लियरली मेंशन होकर के मिलेगा। बाई चांस किसी डेट शीट के अंदर जो आप जो भी आपके सब्जेक्ट की हो उसमें इस तरह से आपको मेंशन या क्लियर नहीं हो पाता है कि आपके किस सब्जेक्ट का है या आपके किस तरीके से आपका प्रैक्टिकल होने वाला है, तो ये इन्फॉर्मेशन आप अपने एग्ज़ाम सेंटर जहाँ पर आपका है वहाँ से या फिर आपका जो रीजनल सेंटर है आप वहाँ से ले सकती हैं। और मेनली आपका रीजनल सेंटर इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मानिए मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट पढ़े कि वो बताते नहीं है, पर ये देखिए अब देखिए कंप्लेन तो हर जगह नहीं की जा सकती, बट ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। चाहे आप देखिए यहाँ पर यूनिवर्सिटी क्लियरली लिख लिख करके देती है, देखिए यूनिवर्सिटी की इसमें कोई फॉल्ट नहीं होती, जो आपका स्टाफ होता है वर्किंग स्टाफ होता है उनके फॉल्ट होती है कि वो स्टूडेंट्स को क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाते हैं। बाकायदा आपको कोई प्रॉब्लम रही है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछिएगा, अगर पॉसिबल हो पाएगा तो मैं आपकी ज़रूर हेल्प कर दूंगी वहाँ पर। बट स्टिल आपको जो भी आपके कन्फ्यूजन है वो आपको रीजनल सेंटर से प्रैक्टिकल से रिलेटेड आपको क्लियर नहीं हो पा रहा तो वहाँ से आपको कन्फर्म कर लेने हैं। यहाँ पर लिखा भी देखिए यूनिवर्सिटी देती है कि आपको आ, सारे सारे केंद्रों को क्या करना है, ये आशय है कि वे प्रेषित करें अपने अध्ययन या संपर्क केंद्र से कि अपने परीक्षार्थियों को परीक्षा की सूचना दे दी। देखिए क्लियर मेंशन होता है। और इसके साथ साथ वो जो पट मतलब जो बोर्ड होता है इंफॉर्मेशन बोर्ड, उस पर भी लग नोटिस बोर्ड पर लगाने के लिए कहा जाता है ये सब डेट शीट को, भले ही वो करें या ना करें, बट यूनिवर्सिटी इस चीज़ का पूरा ध्यान रखती है कि स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम ना हो। तो गाइस अगर आपको प्रॉब्लम रहती है स्टिल तो आप अपने रीजनल सेंटर से ज़रूर कंफर्म करें, ठीक है। ये आपके लिए अप, सारी अपडेट मैंने यहाँ पर शेयर कर दी है। इसके अलावा आपका आई होप कोई डाउट नहीं रहा होगा प्रैक्टिकल से रिलेटेड, और ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रही होगी, आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक करेगा, स्टिल कोई क्वेश्चन रह गया है कमेंट्स में दे दीजिएगा, मैं आपका आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगी। तो मिलती हूँ ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। Bye bye.